तो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं नसों से संबंधित, यदि आपको कोई प्रॉब्लम रहती है या आपकी नसें बंद हो जाती हैं तो उसको ठीक कैसे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं रेजुवा कैप्सूल, आज हम बात करने वाले हैं इस रेजुवा कैप्सूल के बारे में। इस कैप्सूल के इस्तेमाल करने से कौन से फ़ायदे होते हैं, कितनी मात्रा में इसको इस्तेमाल किया जाता है, इसके इस्तेमाल करने से कौन-कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों बिना देर के हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों नसों से संबंधित यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम रहती है, जैसे नसें यदि किसी की ब्लॉकेज हो जाती है, नसें बंद हो जाती हैं, दोस्तों नसों के अंदर स्वस्थ खून और ऑक्सीजन बहता है। जिस दिन दोस्तों नसों के अंदर ये खून बहना बंद हो जाता है, दिल और दिमाग को न्यूट्रिशन वाला खून मिलना बंद हो जाता है, तो जिसके कारण हमारी बॉडी के अंदर दोस्तों कई तरह की समस्याएँ हो सकती हैं। हार्ट अटैक की समस्याएँ हो सकती हैं, स्ट्रोक की समस्याएँ हो सकती हैं। दोस्तों कैसे पहचानेंगे यदि किसी की नस बंद हो जाती है तो क्या सिम्टम नज़र आते हैं यदि किसी की नस से ब्लॉकेज होने पर। दोस्तों क्या होगा कि आपके जो एक पैर है उसमें आपके दर्द रहने लगेगा, पैर या हाथ में आपके सूजन आने लगेगा, आपके सीने में दर्द की समस्या होगी, शरीर के एक तरफ कमजोरी सी और सुन्नीपन महसूस होने लगेगा। तो ये दोस्तों ये सारे सिम्टम होते हैं आपकी नसों के ब्लॉकेज होने के सिम्टम होते हैं ये। तो ध्यान रखें ये जो लक्षण मैंने आपको बताए हैं ये हर एक बॉडी के अंदर अलग-अलग हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मोटापा, ऑटो इम्यून सिस्टम, बुढ़ापा, high blood pressure, high cholesterol, तो ये सब भी दोस्तों नसों में ब्लॉकेज होने का एक मुख्य कारण होता है। दोस्तों अगर किसी को नसों की ब्लॉकेज की समस्या रहती है तो ये जो रेजुवा कैप्सूल है दोस्तों बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि दोस्तों ये एक पावरफुल रिजुविनेटर कैप्सूल होता है जो कि आपकी बंद नसों को खोलने का काम करता है। इसके अंदर दोस्तों जिनसेंग होता है, multivitamin होता है, मल्टी मिनरल्स होता है। तो ये क्या काम करते हैं दोस्तों, आपकी जो बंद नसें होती हैं उसको खोलने का काम करती हैं। दोस्तों कुछ ही दिनों के इस्तेमाल करने पर आपको इस रेजुवा कैप्सूल का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। बहुत बेस्ट रिजल्ट है और बहुत ज़्यादा डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब भी करते हैं। नसों से संबंधित यदि किसी को कोई प्रॉब्लम रहती है, नसों की ब्लॉकेज की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर बहुत ज़्यादा इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों इसकी डोज की बात करें तो एक रोज़ का एक कैप्सूल इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। साइड इफेक्ट की बात करें तो मतली, उल्टी, ये कॉमन से साइड इफेक्ट हैं जो किसी किसी में देखने को मिल सकते हैं। I hope दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।